हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, आई होप आप सब बढ़िया होंगे। मेरा नाम है आशीष और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bitcoin के बारे में। Bitcoin 44,000 डॉलर आ चुका है। नेक्स्ट टारगेट क्या होगा टेक्निकल चार्ट पे यहाँ पे बताएंगे। अब धीरे धीरे bitcoin रिकवरी ले रहा है और क्या चांसेस है कि bitcoin 50,000 डॉलर इस महीने टेस्ट करेगा, उसके बारे में भी यहाँ पे बात करेंगे। साथ ही यहाँ पे आपको बताएंगे तीन ऐसे कॉइन जिनमें आप डिप में एंट्री ले सकते हो, बहुत ही अच्छी पोजीशन पे हैं और लॉन्ग रन में बढ़िया रिटर्न आपको दे जाएंगे। हो सकता है इस महीने के एंड एंड में भी वो बड़ा रिटर्न आपको दे के जाएं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना और ऐसे और वीडियोस के लिए टेलीग्राम और Twitter सब जगह फॉलो कर लेना, जिससे वहाँ पे भी आपको अपडेट मिलती रहेगी। साथ ही अगर आपको फ्यूचर कॉल्स चाहिए है तो Telegram Channel पे ज़रूर जाके ज्वाइन करना। कल हमने आपको एक फ्यूचर कॉल दी थी, वहाँ पे फ्री में फ्यूचर कॉल दी थी, वो थी आरवीएन की कॉल। आज वो 25% जो है प्रॉफिट पे चल रही है, ठीक है। तो अगर आपको फ्यूचर कॉल चाहिए फ्री में, वहाँ पे ज्वाइन कर लो, Twitter पे फॉलो कर लेना, जिससे वहाँ पे आपको एयर ड्रॉप की अपडेट मिलती रहेगी। चलते कंप्यूटर स्क्रीन पे और वहाँ पे बात करते हैं और बताते हैं आपको bitcoin के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर आप देखो, ये है आरवीएन की कॉल। अगर आप यहाँ पे देखो, ये हमारा Telegram Channel है moneyguru डीजी के नाम से, 7000 मेंबर है, चेक कर लेना। और यहाँ पे आपको आके ज्वाइन करना है। कल हमने देखो आरवीएन की फ्यूचर कॉल दी थी और विद इन 24 आवर के अंदर आपको रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिला। तीन टारगेट हिट किया, 25% आप लोग प्रॉफिट में होंगे जिन्होंने इस ट्रेड को लिया होगा, ठीक है। और ये Twitter हैंडल है, यहाँ पे भी फॉलो कर लेना, जिससे आपको एयर ड्रॉप की बहुत सारी अपडेट जो है यहाँ पे मिलती रहेगी, ठीक है। साथ ही यहाँ पे हम बात करते हैं अब bitcoin के बारे में। ये है bitcoin का चार्ट और bitcoin का चार्ट अभी अगर आप देखो असेंडिंग ट्रायंगल टाइप का पैटर्न अभी यहाँ पे बनता हुआ दिख रहा है। 4 आवर का चार्ट हमने ओपन किया हुआ है और यहाँ पे देखो ये बुलिश था, यहाँ से bitcoin पंप किया, साइडवेज रहा और ये ब्रेकआउट लेते ही यहाँ पे एक अच्छा पंप देखने को मिला है। अब ये कितना ऊपर जा सकता है उसका एक आपको अंदाज़ा बता देते हैं। तो देखो जितना ये जो लेवल रहता है ना, इतना लगभग इतना ही ये ऊपर की ओर जाएगा और ऊपर की ओर अगर जाता है तो इसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है, जो कि हमने पहले भी आपको बता रखा है कि 45,000 डॉलर के आसपास तक यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल है, यहाँ तक जा सकता है। इसलिए यहीं से शॉर्ट करना बनता है। अगर आप एक शॉर्ट की ट्रेड लेना चाहते हो तो इसी जगह से आप यहाँ से शॉर्ट की ट्रेड ले सकते हो। ये लॉन्ग का ओपन हो गया, यहाँ से अगर आपको लेना हो तो एक शॉर्ट की पोजीशन विथ स्मॉल एसएल के साथ में आप ले सकते हो। लगभग दो ढाई परसेंट का एसएल, 46,300 के आसपास का एसएल लगाना है। वापस आपको लगभग यहाँ तक का टारगेट मिलेगा 5% के आसपास तक। अगर आप 5% से लेवरेज से ट्रेड लेंगे तो आराम से आपका 25% यहाँ पे बनेगा। ज़्यादा लेवरेज लेके मत चलना। अगर आपको शॉर्ट करना हो तो यहाँ पे 44,500 से 45,000 डॉलर के आसपास पे भी शॉर्ट कर सकते हो। मुझे लगता है इतना ही जाएगा। इसके बाद में जो है ना, यहाँ से इस जगह से रिवर्सल ईजिली हमें यहाँ पे देखने को मिलना चाहिए।
और bitcoin जब रिवर्सल लेगा, डोमिनेंस डाउन होगी, उस समय altcoin अच्छा पंप कर सकते हैं, इसलिए आपको हम altcoin के बारे में भी बताएंगे। तो आपको क्या लगता है bitcoin अभी 45,000 डॉलर को ब्रेक करके 50,000 डॉलर जाएगा या नहीं जाएगा, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मुझे लगता है कि यहाँ से हमें रिवर्सल देखने को मिलना चाहिए। अगर ये हमने ब्रेक कर लिया ना तो 50,000 डॉलर तो पक्का है। देखो अभी चाइनीज़ न्यू ईयर भी आने वाला है, उस समय लोग जो है ना यहाँ पे सेलिंग भी करते हैं थोड़ा सा, तो उसमें थोड़ा सा आपको सेफ रहना है, इसीलिए अभी यहाँ पे पंप हो रहा है। अब जब भी वो चाइनीज़ न्यू ईयर एंड होगा ना तो वो यहाँ पे सेलिंग करते हुए दिखाई देंगे, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा अभी पंप देखने को मिल रहा है। उसके बाद में यहाँ पे ज़रूर थोड़ा बहुत क्रैश देखने को मिलेगा। तो मुझे लग रहा है 45,000 डॉलर के आसपास तक हम टेस्ट करेंगे। शॉर्ट करना हो तो यहीं से आप कर सकते हो। टारगेट लेवल रहेगा 42,800 के आसपास में, एसएल रहेगा 46,300 डॉलर के आसपास में। ये था दोस्तों बीटीसी का अपडेट। अब हम यहाँ पे बात करते हैं हमारे तीन ऐसे कॉइन के बारे में जिनमें आपको डिप में एंट्री बनानी चाहिए, क्योंकि देखो अभी बीटीसी जो डोमिनेंस है ना वो अगर आप देखोगे तो बढ़ रहा है। बीटीसी डोमिनेंस जब बढ़ता है altcoin थोड़ा सा यहाँ पे गिरते हैं। जैसे ही बीटीसी नीचे की ओर आएगा डोमिनेंस भी नीचे की ओर आएगा और ऐसे में जो altcoin है वो आपको बड़ा प्रॉफिट देते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं हमारे पहले कॉइन के बारे में, जो कि हमने आपको कल फ्यूचर में भी दिया था, और वो कॉइन था यहाँ पे आरवीएन कॉइन। तो आरवीएन कॉइन का अगर यहाँ पे चार्ट देखो, सेम देखो इस जगह के आसपास में जहाँ पे आरवीएन था, यहाँ पे इस जगह से एक बॉटम बनाया, यहाँ पे भी सेम बॉटम बनाया, बॉटम बना के यहाँ पे थोड़ा बहुत पंप किया, फिर गिरा, फिर ऊपर की ओर यहाँ पे बहुत अच्छा रिवर्सल आया और सेम अभी यहाँ पे ऐसा ही आ रहा है। अभी यहाँ पे नीचे की ओर गिरा, अब ये यहाँ से बाउंस करने की तैयारी पे है। तो आरवीएन को आपको बाय करना है तो ये मेरे हिसाब से बेस्ट लेवल रहेगा 0.0174 के आसपास में, 0.01839 चल रहा है, तो इन दोनों लेवल के आसपास में करंट पे भी बाय कर सकते हो। ये लेवल जैसे ही ब्रेकआउट करेगा ना लगभग 0.024 जाएंगे, और बड़े टाइम फ्रेम पे अगर हम देखें तो यहाँ पे मैं बड़ा पंप एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, जो कि हो सकता है लगभग 0.049 के आसपास में। तो यहाँ तक भी हम आरवीएन में देख सकते हैं। और लॉन्ग रन पे अगर आप जाओगे ना फिर तो आरवीएन आपने देखा ही है उसकी हिस्ट्री क्या कहती है, जब वो पंप करना स्टार्ट करता है तो बहुत मैसिव पंप आता है, और जो इसका ऑल टाइम हाई है लगभग यहाँ पे 0.26 है, तो ईजिली ये आगे चल के 10x आपको दे सकता है। पर अभी हम यहाँ पे देखो 10x की बात नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा लालच दिखा के फोमो नहीं फैलाएंगे आपको। अगर आपको बाय करना है इस लेवल के आसपास में बिल्कुल आप कर सकते हो। आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा 0.025, नेक्स्ट टारगेट रहेगा 0.037 और उसके ऊपर जाता है तो 0.049। तो ये पहला कॉइन है जिसमें मैं यहाँ पे एंट्री लेने वाला हूँ, थोड़ा बहुत मैंने ली है और यहाँ पे आगे इस महीने के लिए मैं यहाँ पे बाय करके चलूँगा। बहुत बढ़िया दिख रहा है मुझे चार्ट में, और अगर सेम पैटर्न यहाँ पे इसने फॉलो कर लिया और ऐसा पंप आया, देखा हमने मैसिव पंप देखा, तो फिर तो ये बहुत तगड़ा रिटर्न देके जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे डिप में इसे बाय करके यहाँ पे चलना है। दूसरे कॉइन की अगर हम बात करें तो वो है आर ए डी। ये भी अभी काफ़ी डिप में चल रहा है और इसका अगर आप चार्ट देखो, जैसे लिंक का चार्ट था ना, लिंक हमने आपको छः डॉलर में कई बार बोला है। इवन अगर आप देखोगे हमने बार बार अपने जो है ना यहाँ पे डिप बाइंग सीट पे आपको हमने बताया है। डिप बाइंग सीट में यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखो डिप बाइंग सीट पे मैंने छः डॉलर पे आपको बार बार रिकमेंड किया है कि लिंक को आपको बाय करना है। छः डॉलर और चार डॉलर पे हमने किया था, छः डॉलर तक आया है, उसके बाद नीचे ज़्यादा नहीं गया है। तो यहाँ पे छः डॉलर पे हमने लिंक को एडवाइस किया था, सेम पैटर्न बन रहा था लिंक पे। अगर यहाँ पे मैं आपको लिंक का चार्ट दिखाऊँ, अभी लिंक तो लगभग यहाँ पे नाइनटीन डॉलर के आसपास में आ गया है और सेम चार्ट यहाँ पे बन रहा था। ये साइडवेज ट्रेंड में था लगभग एक साल से। जैसे इसने इसे ब्रेकआउट किया है, बहुत तगड़ा यहाँ पे पंप आया है। लगभग अभी देखो छः डॉलर पे आपने बाय किया होगा तो लगभग ढाई सौ परसेंट आप प्रॉफिट में यहाँ पे चल रहे हैं। वैसा ही सेम चार्ट यहाँ पे आर ए डी नेटवर्क का यहाँ पे दिख रहा है और मुझे लग रहा है कि ये भी ब्रेकआउट जल्द ही करने वाला है। अगर ये वाला लेवल ब्रेकआउट करता है, दो डॉलर के आसपास में निकल जाता है, यहाँ पे 1.87 चल रहा है। अगर ये ब्रेकआउट करता है ना तो लगभग हम यहाँ पे पाँच डॉलर के आसपास तक का टारगेट आर ए डी में देखेंगे। तो इसको अगर आप चाहो तो डिप में यहाँ पे बाय कर सकते हो। नीचे की ओर एसएल लगाना चाहो तो फिर आपको यहाँ पे 1.27 का एसएल लगाना चाहिए। पर मेरे हिसाब से ये बहुत बढ़िया डिप बाय लेवल है, यहीं पे आपको बाय करके होल्ड करके चलना चाहिए। मैसिव प्रॉफिट आपको देने की ताकत ये रखता है। नेक्स्ट जो टारगेट रहेगा इसके ऊपर रहेगा नाइन पॉइंट एट ज़ीरो डॉलर का। तो अगर यहाँ से आप बाय करते हो और होल्ड करते हो तो अराउंड फोर फाइव एक्स तो ईजिली ये फ्यूचर में दे सकता है। नेक्स्ट और लास्ट कॉइन की अगर हम बात करें तो वो है दोस्तों हमारा फिदा कॉइन। यहाँ पे फिदा में भी हमने डिप एंट्री काफ़ी अच्छी देखी है, तो फिदा कॉइन को भी आपको बताते हैं कहाँ पे बाय करना चाहिए। ये डेली चार्ट में हम ओपन कर रहे हैं इसे और अभी लगभग देखो 0.2694 के आसपास में चल रहा है। और लगभग देखोगे तो हमने लास्ट टाइम हम पुराने जब हमने लाइव किया था तो लगभग हमने इस जगह के आसपास भी आपको बोला था। उसके बाद से अगर आप देखो तो फिदा लगभग यहाँ पे पंप हो चुका है 200 परसेंट, पर 200 परसेंट पंप होने के बाद भी लगभग 30-40 परसेंट नीचे की ओर आया है और ये बहुत अच्छा सपोर्ट लेवल इसे यहाँ पे मिल रहा है 0.25 सेंट के आसपास का। तो आपको अभी देखो 0.2694 चल रहा है, अराउंड 27 सेंट के आसपास में चल रहा है। 25 से 27 सेंट के आसपास में बाय करना है। और मेरे अकॉर्डिंग अगर ये अब यहाँ से ब्रेकआउट करता है, इस लेवल को ब्रेकआउट करता है 27, 29 सेंट को, तो एक अच्छा पंप इसमें भी हमें देखने को मिलेगा। और इसमें मैं बड़ा पंप एक्सपेक्ट कर रहा हूँ और वो हो सकता है लगभग यहाँ पे 37 सेंट का पहला टारगेट, दूसरा टारगेट होगा लगभग 55 सेंट के आसपास का, ठीक है। तो ये जैसे ही यहाँ पे ब्रेकआउट करे ना, इस लेवल को यहाँ पे जैसे ही ये ब्रेकआउट करेगा एक अच्छा पंप देखने को यहाँ पे मिलेगा। पहला टारगेट लगभग हमें देखने को मिलेगा यहाँ से लगभग 40 परसेंट के आसपास का पंप और उसके ऊपर निकलता है तो लगभग 120 परसेंट के आसपास का पंप देखने को मिलेगा। वीकली में भी अगर आप देखोगे तो बहुत अच्छे डिप लेवल पे अभी चल रहा है और इसका जो ऑल टाइम हाई है फिदा का वो तो आप देखो कहाँ पे है, लगभग यहाँ पे दस डॉलर का है और अभी ये सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी फाइव सेंट पे है। तो अगर दस डॉलर जाता है तो मैसिव प्रॉफिट आपको मिलेगा, पर अभी हम उतनी बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी सिक्स सेंट की बात कर रहे हैं। तो यहाँ से फिदा हो सकता है एक डेढ़ महीने के अंदर आपको इस लेवल तक आता हुआ दिखाई दे। तो ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी सेवन सेंट के आसपास में डिप में यहाँ पे बाय करके चलना है और यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस अगर लगाना है तो हमेशा जो भी कॉइन आप बाय करो अपने रिस्क रिवॉर्ड पे बाय करके चलना है। सेवन टू एट परसेंट मैं रिकमेंड करता हूँ, अगर आप चाहो तो थोड़ा बड़ा भी लगा सकते हो, पर देखो स्टॉप लॉस लगा के ही ट्रेड करना, शॉर्ट टर्म ट्रेड कर रहे हो। लॉन्ग टर्म अगर आप बाय कर रहे हो तो फिर आपको कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत अच्छा आपको डिप एंट्री मिल रही है, ये डेफिनेटली आपको 90 परसेंट चांस है कि प्रॉफिट दे के ही जाएंगे, ठीक है। तो ये तीन कॉइन थे। bitcoin में मैं यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ फोर्टी फाइव थाउजेंड से थोड़ा सा एक डंप हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर वो डंप आता है तो आपको शॉर्ट की एंट्री हमने दी है, वहीं से आपको यहाँ पे शॉर्ट की ट्रेड लेनी है, ठीक है। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो, क्विक अपडेट था। I hope आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करके जाना, चैनल बनाए हो सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.